कोटा शहर cyber cell व AGTF ने कार्रवाई करते हुए रेलवे कॉलोनी थाने में दर्ज ठगी के मामले में आरोपी को बरेली से किया गिरफ्तार। पांच साल से फरार चल रहे इनामी भगोड़े Jamruddin उर्फ Mohammad Jamruddin को बरेली से पकडने में सफलता हासिल की। पुलिस ने बताया कि 28 अप्रैल 2019 को महात्मा गांधी कॉलोनी माला फाटक कोटा निवासी अब्दुल फारूख ने रिपोर्ट दर्ज कराई थी कि वह यादगार टूर एंड ट्रैवल के नाम से 2017 से हज व उमराह पर लोगों को भेजने का काम करता है। हज व उमराह पर जाने वाले हाजियों की देखभाल करने, यात्रा, भोजन व ठहरने तथा वापसी तक का पूरा इंतजाम करने Jamruddin उर्फ Mohammad Jamruddin करता है। साल 2019 की हज यात्रा के लिए छह जोड़ों को हज की यात्रा कराने के लिए Jamruddin को इक्कीस लाख दस हजार रुपये दिए गए थे। हज यात्रा के लिए सभी औपचारिकताएं पूरी कर Jamruddin को यह रकम दी गई थी, लेकिन हज यात्रा की तारीख जैसे जैसे नजदीक आती गई Jamruddin से संपर्क किया तो फोन रिसीव नहीं किया। रिपोर्ट पर मुकदमा दर्ज किया और आरोपी को तलाश शुरू की गई। आरोपी मूल रूप से नैनवा रोड बूंदी का रहने वाला था। बदमाश की गिरफ्तारी के लिए कोटा cyber cell व AGTF की तरफ से आरोपी की गिरफ्तारी के लिए प्रयास शुरू किए गए। मुखबिरों को एक्टिव किया गया। तकनीकी जांच और मुखबिरों के जरिए आरोपी के लिए बरेली में रहने की जानकारी मिली, जिसके बाद आरोपी को बरेली से पकड़ने पर कोटा लाया गया और गिरफ्तार किया गया। आरोपी के खिलाफ अलग-अलग मामले में पांच मामले दर्ज हैं।